जैसरी राधिक्रिष्मिर आईए आज आप सब जानेंगे वर्ष 2024 फालगुन मास शुकल पक्ष में आमल की एक आदसी का व्रत कब किया जा रहा है? किस तीन व्रत को धारण करे? व्रत का पारण कब? और किस चीज से किया जाएगा? इस तीन भगवान को किस वस्तू का भोग चाहिए इस दिन क्या करे क्या ना करे तो आएए जानते हैं शुब मुर्थ ब्रत पुजा महत्व नियमों के बारे में संपुर्ण जानकारिया की प्राप्ति के लिए वीडियो को अंत्य तक जरूर देखे चैनल पे अगर आप पहली बार आये हैं तो चैनल को लाल बटन द एक आदसी ब्रत की ठेर सारी शुख कामना है आप सभी के जीवन में भगवार दिशनो माता लक्षमी की करपा से आप सभी को सभी प्रकार के शुख और शम्रिध्धी की प्राप्ति होगें फालगुन महा के शुक्ल पक्ष में पढ़ने वाली एक आदसी को इसे आमल की एक आदसी के नाम से जाना जाता है प्रतेक महा के कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की एक आदसी तिथी के दिन एक आदसी का ब्रत किया जाता है इसे एक आदसी या ग्यारस ब्रत के नाम से जाना जाता है एक आदसी का ब्रत भगवान सरकृष्ण भगवान विष्णो को अ आमल की एक‌ादसी, रंगभरी, एकादसी बृत्य का अपना विशेश महत्यु बाना गया है। यह सभी प्रकार के पापों को निश्ट करने बाली है तथा यह भक्तों की रक्षा करने करने बाली है। यह ब्रत मोक्ष परदायक धन वैभव एवं पुत्र पोत्रादिक परदायक ब्रत्य है। इस ब्रत में जोकि आमले के ब्रिक्ष के नीचे कलस को अस्थापित करके भगवान विष्णू मातालक्ष्मी और भगवान विष्णू के जोकि परशुराम सरूप का पूजन करना चाहिए। और इस दिन भगवान को विश्यस करके जो की आवला अर्पित करने चाहिए और उसे प्रसाद के रूप में ग्रहन भी करना चाहिए। जैसे की जो, गेह, ग्रेत, सिंधा नमक आदी का पर्योग करके जो की भोजन भ्रहन करना चाहिए। सुरे देव को अर्गी परदान करके जो भी ब्रत धारन करने वाले हैं उन्हें ब्रत का संकल्प लेना चाहिए। और इस तीन विशेश प्रकार से जो की आमले ब्रिक्षि के नीचे बैट करके कलस को अस्थापित करके पूरे बिधी विधान के साथ भगवान विश्नु माता लक्ष्मी और भगवान विश्नु के प्रसुराम सरूप का पूजन करना चाहिए। जो पुवास नहीं रह पाते हैं जिनका स्वास्त सही ना हो तो आप एक समय फालाहार गहन करें। इस ब्रत्यका पारण जो की 12 सिती के दिन हरी वासर समाप्त होने पर ब्रत्यका पारण करना चाहिए। वर्ष 2024 एक आदसी तिती प्राणब समय जो की 19 मार्च 2024 दिन मंगल बार रात्री 12 बजकर 23 मिनट एक आदसी तिती प्राणब है और एक आदसी तिती की जो समाप्ती है। वह 20 मार्च 2024 दिन बुद्धवार को रात्री 2 बजकर 24 मिनट पे एक आदसी तिती की समाप्ती है। और 12 तिती की समाप्ती जो की 22 मार्च की सुबह 4 बजकर 45 मिनट पे 12 तिती की समाप्ती है। हरिवासर समाप्त जो की 21 मार्च को सुबह 9 बजे हरिवासर समाप्त होगा। तो इस ब्रत का जो पारण किया जाएगा वहाँ पारण 21 मार्च 2024 दिन गुरुबार को ब्रत का पारण किया जाएगा। वो 19 मार्च को दस्मी दिन के नियम का पालन करेंगे, 20 मार्च को एकादसी का ब्रत धारन करेंगे और 21 मार्च को आमल की एकादसी रंग भरी एकादसी ब्रत का पारन किया जाएगा 21 मार्च को जो पारन का समय है वह समय दो पहर एक बजकर 41 मिनट से साम 4 बजकर 7 मिनट तक एकादसी ब्रत का पारन किया जाएगा इस ब्रत का पारन जो की गो दधन्या पारन यानि की गाय के दूद के दही से इस ब्रत का पारन किया जाएगा 20 मार्च को जो सुर्योदे का समय है वह समय, सुभा 6 बज़कर 2 मिनट और सुर्यास्त साम 6 बज़कर 9 मिनट इस तिन ब्रह्म मोर्ट का 20 मार्च को जो समय है वह समय, सुभा 4 बज़कर 50 मिनट से, सुभा 5 बज़कर 37 मिनट तक ब्रह्म मोर्ट का समय होगा राहुकाल का जो समय है 20 मार्च को वह 2 पहर 12 बजकर 5 मिनट से 2 पहर 1 बजकर 36 मिनट तक और 21 मार्च को 2 पहर 1 बजकर 36 मिनट से 2 पहर 3 बजकर 7 मिनट तक राहुकाल का समय होगा राहु काल समय के दोरान कोई भी शुहकारी या नया कारी नहीं करना चाहिए इस बात का ध्यान रखे 20 मार्च को योग जोकी अतिगंड योग है साम 5 बजगर 1 मिनट तक उसके बाद शुकर्मा योग 20 मार्च को रवी योग बन रहा है जोकी सुभा 6 बजगर 25 मिनट से सुरू हो करके रातरी 10 बजगर 38 मिनट पे रवी योग समापत है नश्चत्र जोकी पुशे नश्चत्र होगा रातरी 10 बजगर 38 मिनट तक उसके बाद अशलेशा नश्चत्र तो जो भी भक्तजन ब्रत्य को धारन करने बाले हैं उन्हें ब्रत्य के दोरान जोकी शुद और शात्लिक्ता का पालन करना चाहिए ब्रह्मचरज का पालन करना चाहिए ब्रत्य को ब्रत्य के दोरान किसी के उपर क्रोध नहीं करनी चाहिए अपने मन में किसी के प्रति इर सुराम सुरूप का पूरे विधी विधान के साथ पूजन करना चाहिए इसने भगवान विष्णु अपने भक्तों की रक्षा करते हैं तथा सभी प्रकार के पापों को नश्ट कर देते हैं जब व्यक्ति के पापों का नाश होता है तभी उनके पुन्य उदित हो पाते हैं उसके बाद ही सांसारिक सुखों की प्राप्ति हो पाती है और अंत में जो की भगवान के धाम की प्राप्ति होती है तो आसा करता हूं कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो ऐसे ही ज्यान बर्धक जानकारिया प्राप्त करते रहने के लिए चैनल पे अगर आपको पहल करें शुखी रहें और स्वस्त रहें जैसरी राधिकिष्ण धन्यवाद